हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. कैसे हो सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम ज़ीशान हुसैन है और मैं study & Travel से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। तो गाइस आज की वीडियो में हम admission in Italy 2023-24 intake के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं कंप्लीट डिटेल में तीन चार पॉइंट को डिस्कस करूंगा जो कि आपके admission प्रोसेस में हेल्प करने वाले हैं। इसके अंदर सबसे पहला पॉइंट कि admission opening and closing dates क्या होती हैं, यानी Deadlines क्या होती हैं। सेकेंड पॉइंट, रिक्वायर्ड Documents आपके क्या होंगे। थर्ड पॉइंट कि आपका admission Criteria किस तरीके का हो सकता है। फोर्थ पॉइंट कि इस पूरे प्रोसेस में एडमिशन से लेकर वीज़ा तक आपको कितना टाइम लग सकता है। एंड फिफ्थ पॉइंट के पूरे प्रोसेस में आपका एक्सपेक्टेड एक्सपेंस कितना हो सकता है, कि कितना खर्चा आपका हो सकता है, ठीक है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग इस चैनल के ऊपर न्यू है और मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जो बेल का आइकन है इसको ज़रूर दबा दें ताकि फ्यूचर में जो एडमिशन से रिलेटेड, स्कॉलरशिप से रिलेटेड या फिर वीज़ा प्रोसेस से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं वो आप सब लोग को इस चैनल के ऊपर मिलती रहे। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले admission Deadlines के ऊपर बात करते हैं कि एडमिशन कब स्टार्ट होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के और कब क्लोज होते हैं। तो गाइस जैसा कि आप सब लोग को मालूम होगा या फिर मालूम नहीं होगा तो मैं बता देता हूँ कि भाई एडमिशन जो है Italy में वो स्टार्ट हो चुके हैं 23-24 इनटेक के। जिसके अंदर कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने अपने एडमिशन की कॉल ओपन कर दी है, जिसके अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ पाडोवा है, university of Macerata, polytechnic university of Milan, तो ये दो तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो जनरली अगर बात की जाए कि Italy में एडमिशन कब स्टार्ट होते हैं और कब क्लोज होते हैं, तो ऐसी कोई फिक्स डेडलाइन नहीं है, यानी हर यूनिवर्सिटी की अपनी एक अलग डेडलाइन होती है। लेकिन अगर ये बात की जाए कि कब से कब तक ओपन रहती हैं तमाम यूनिवर्सिटीज़, तो उसमें बात की जाए तो नवंबर से स्टार्ट होते हैं, नवंबर इस साल के नवंबर से स्टार्ट होंगे और ये एडमिशन चलते रहेंगे जून जुलाई तक, ठीक है। तो इसके अंदर हर यूनिवर्सिटी की अपनी एक अलग डेडलाइन होगी। जैसे पाडोवा ने अभी नवंबर की सेकेंड को एडमिशन ओपन किए हैं तो इनके एडमिशन की अलग अलग कॉल्स आती हैं, चार पाँच इनके राउंड्स होते हैं और ये राउंड्स अलग अलग चलते हैं, मतलब डेढ़ महीने का या दो महीने का एक राउंड होता है, तो हर राउंड अलग अलग राउंड में इनकी कॉल ओपन होती है, कॉल क्लोज होती है। तो अभी अगर नवंबर में स्टार्ट हो रहे हैं तो इनकी लास्ट राउंड क्लोज होगा अप्रैल में या मई में, ठीक है। तो इसी तरह से हर यूनिवर्सिटी का अलग Criteria है। जैसे कि अभी ये तीन यूनिवर्सिटीज़ ओपन हुई हैं तो अभी दिसंबर में एक दो यूनिवर्सिटीज़ और ओपन हो जाएंगी, फिर जनवरी में मेजर यूनिवर्सिटीज़ ओपन होंगी। तो मोस्टली जो ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ ओपन होती हैं वो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये चार महीने ऑलमोस्ट सारी यूनिवर्सिटीज़ ओपन होती हैं। तो आप लोग को मेरा यही मशवरा है, Documents अभी से रेडी कर लो और यूनिवर्सिटीज़ को देखते रहो कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ कब ओपन हो रही हैं और कब क्लोज हो रही हैं। तो उसी दौरान जो जो ओपन हो रही हैं आप अपना कोर्स पहले से देख के रख लो कि इस यूनिवर्सिटी में आपका कोर्स है, कोर्स निकाल के रख लो। जैसी यूनिवर्सिटी ओपन हो जाए आप एप्लीकेशन फिल करो और अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर दो, ठीक है।
तो हर यूनिवर्सिटी की अपनी डेडलाइन होगी। अगर कोई जनवरी में ओपन हो रही है तो हो सकता है वो अप्रैल में क्लोज हो, कोई अभी दिसंबर में ओपन हो रही है तो हो सकता है मई में क्लोज हो। तो यूनिवर्सिटी की डेडलाइन आपने अपने हिसाब से देखना है, कोई तीन महीने में क्लोज हो जाएगी, कोई पाँच महीने में क्लोज होगी, और तो उसी दौरान आपने अपनी एप्लीकेशन को फिल करके सबमिट करना है। सेकंड पॉइंट के ऊपर बात करें तो वो है रिक्वायर्ड documents, यानी एडमिशन के लिए कौन कौन से documents रिक्वायर्ड होंगे। तो सबसे पहला जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो आपका पासपोर्ट है, ठीक है। तो पासपोर्ट आपने जिसका नहीं बना हुआ वो आप बनवा लो अभी से। और एक चीज़ का ख्याल रखना, जिनका ऑलरेडी पासपोर्ट बना हुआ है उन्होंने अभी अगर एप्लीकेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो अभी से लेके नेक्स्ट कम से कम टू एंड हाफ ईयर तक आपका पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए, क्योंकि अगर अभी एडमिशन स्टार्ट करो तो वीज़ा आपका जाके आज जून जुलाई या फिर सितंबर तक अप्लाई होता है वीज़ा, ठीक है। तो सितंबर से लेके आज जब तक आपका कोर्स नहीं होता तो कम से कम 18 मंथ्स की वैलिडिटी मांगते हैं वो लोग, ठीक है। यानी डेढ़ साल आपका पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए। तो अगर अभी अप्लाई कर रहे हो तो कम से कम दो साल या फिर ढाई साल आपका पासपोर्ट की वैलिडिटी होनी चाहिए, ठीक है। सेकंड रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट आपकी सीवी होती है। सीवी आपने एक अच्छी सी बनानी होती है जिसके अंदर आपने अपनी कंप्लीट डिटेल लिखनी होती है, आपकी एजुकेशनल डिटेल, आपकी एक्सपीरियंस, आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, आपके स्किल्स और सारी चीज़ें, आपके रिकमेंडेशन लेटर कि किस किस ने प्रोवाइड किया, सारी चीज़ें आपने उसमें लिखनी होती हैं। कैसे बनानी है और किस फॉर्मेट में बनानी है तो वो मैं बताया था। यूरोपास फॉर्मेट के ऊपर आपने सीवी बनानी है, कैसे बनानी है इसमें मैंने वीडियो बना के अपलोड की हुई है, तो आप मेरे चैनल के ऊपर जाके वो सीवी देख सकते हैं कि किस तरीके से बनानी है, ठीक है। थर्ड रिक्वायर्ड documents आपके एजुकेशनल documents होते हैं। जो लोग बैचलर्स की अप्लाई कर रहे हैं उनको कम से कम आपका जो ट्वेल्थ ग्रेड है यानी इंटरमीडिएट जो है उसके डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट दोनों चाहिए होते हैं। अगर दोनों नहीं है तो कम से कम एक चाहिए होता है, यानी जिसके अंदर आपका रिजल्ट हो, ठीक है, मार्कशीट जो होती है, ठीक है। और उसके अलावा मैट्रिक का सर्टिफिकेट चाहिए होता है एडमिशन अप्लाई करने के लिए, मैट्रिक की ट्रांसक्रिप्ट चाहिए होती है, ठीक है। जो लोग मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनको अपना इंटरमीडिएट ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट भी चाहिए होता है। उसके अलावा आपकी जो बैचलर की डिग्री ट्रांसक्रिप्ट है वो कंपलसरी होती है। कुछ यूनिवर्सिटी सिर्फ डिग्री ट्रांसक्रिप्ट मांगती है बैचलर की, लेकिन कुछ डिग्री ट्रांसक्रिप्ट भी मांगती है बैचलर की, और आपकी ट्वेल्थ का जो सर्टिफिकेट होता है उसका रिकॉर्ड भी मांगती है, ठीक है। तो उसका सर्टिफिकेट भी आपने अपलोड करना होता है। तो एजुकेशनल documents की बात करें तो डिग्री ट्रांसक्रिप्ट आपके लिए कंपलसरी होना चाहिए, जिसके बाद डिग्री ट्रांसक्रिप्ट नहीं है, सिर्फ ट्रांसक्रिप्ट है तो ट्रांसक्रिप्ट से भी काम चल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात की जाए कि कौन किस कोर्स के लिए एलिजिबल है। अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो कम से कम ट्वेल्व ईयर ऑफ स्कूलिंग आपको चाहिए होती है बैचलर के एलिजिबल होने के लिए। और जो लोग मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए कम से कम फिफ्टीन यानी पंद्रह साल की तालीम होनी चाहिए। तो यहाँ पे पाकिस्तान में तो सोलह साल की तालीम होती है, चार साल चार साल का जो होता है बैचलर्स होता है। तो चार साल की डिग्री के बाद जो है आप मास्टर्स के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। जिन लोगों के दो साल का जो बैचलर्स होता है, यानी जैसे कि किसी ने ट्वेल्थ के बाद दो साल का बैचलर किया हुआ है तो वो मास्टर्स के लिए एलिजिबल नहीं होता, उसकी चौदह साल की तालीम होती है, उसको दोबारा से बैचलर्स के अंदर एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट आपका इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर या फिर आइल्ट्स के सर्टिफिकेट होता है, यानी आपकी लैंग्वेज सर्टिफिकेशन आपने दिखानी होती है कि भाई आपने जो प्रीवियस एजुकेशन जो है वो इंग्लिश के अंदर की है, ठीक है। इसमें दो चीज़ें हैं, आप चाहो तो किसी अपनी जो यूनिवर्सिटी है वहाँ से इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर भी बनवा के लगा सकते हो। उसके अलावा आइल्ट्स भी लगा सकते हो, ठीक है। यूनिवर्सिटीज़ की रिक्वायरमेंट, मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ की रिक्वायरमेंट में आइल्ट्स नहीं है, तो एडमिशन के टाइम पे हो सकता है विदाउट आइल्ट्स की भी आपको एडमिशन मिल जाए, लेकिन बाद में एम्बेसी की रिक्वायरमेंट हो सकती है कि वो जो है नेक्स्ट ईयर आपसे आइल्ट्स मांग ले, ठीक है। तो फिलहाल अगर इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट है आपके पास तो आपका एडमिशन हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। बाकी मेरा मशवरा अगर मांगे तो मैं यही कहूँगा आप लोग आइल्ट्स कर लें, ताकि बाद में और अभी दोनों टाइम पे आपके लिए कोई मसला ना हो। फोर्थ डॉक्यूमेंट आपके रिकमेंडेशन लेटर्स होते हैं। रिकमेंडेशन लेटर मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ मांगती हैं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ नहीं मांगती, ठीक है। तो रिकमेंडेशन लेटर जो होता है वो आपने अपनी यूनिवर्सिटी के या फिर कॉलेज के प्रोफेसर यानी लास्ट डिग्री जहाँ से कंप्लीट किए उनसे लेता लेना होता है, जिसके अंदर वो लिखते हैं कि भाई हम इस स्टूडेंट को जानते हैं पर्सनली, और उसमें के अंदर आपके बारे में वो थोड़ी सी तारीफ़ वगैरह लिखते हैं ताकि आपको एडमिशन मिल सके, ठीक है। यानी आपको वो रिकमेंड कर रहे होते हैं कि आप काइंडली इसको इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन दें। फोर्थ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट आपका मोटिवेशन लेटर होता है। तो मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ आपसे मोटिवेशन लेटर मांगती हैं कि भाई आपकी क्या मोटिवेशन है, आप इस यूनिवर्सिटी में कोर्स में क्यों आना चाह रहे हो, तो उसके बारे में आपने कंप्लीट डिटेल में लिखना होता है कि भाई मेरी ये मोटिवेशन है। एक पेज का, डेढ़ पेज का मोटिवेशन लेटर बहुत ज़्यादा होता है, उससे ज़्यादा लिखने की नीड नहीं है। उसके अलावा रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको एक वाइट बैकग्राउंड फोटो चाहिए होता है, क्योंकि कहीं पे भी आप एप्लीकेशन करते हो आपसे एक फ़ोटो वो ज़रूर मांगते हैं। और इसके अलावा आपका, आपके पास अगर ऑलरेडी कोई एक्सपीरियंस लेटर है तो आप अपनी एक्सपीरियंस लेटर को अपलोड कर सकते हो ताकि आपकी प्रोफाइल थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो जाए। और कोई सर्टिफिकेशन वगैरह है तो वो भी उसके अंदर अटैच कर सकते हो। अगर वहाँ पे उन्होंने कहा है कि कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट वगैरह आप अपलोड करना चाह रहे हो तो काइंडली इसको अपलोड कर दें, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आप उसके अंदर ऐड कर सकते हो। इसके बाद एडमिशन सिलेक्शन Criteria की बात करते हैं। एडमिशन सिलेक्शन Criteria जो है वो यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी चेंज होता है, यानी हर यूनिवर्सिटी का अलग Criteria हो सकता है, ठीक है। मास्टर्स के लिए जो लोग जा रहे होते हैं ज़्यादातर लोगों का जो admission Criteria होता है वो दो तरीके से होता है, या तो वो मोटिवेशन लेटर की बेस पे आपको एडमिशन दे देते हैं, या तो हो सकता है आपसे इंटरव्यू कंडक्ट करें, ठीक है। तो ये दो Criteria की बेस पे वो आपको एडमिशन देते हैं ज़्यादातर। और तीसरा Criteria ये भी हो सकता है कि कुछ कोर्सेज में पोर्टफोलियो मांग लेते हैं, जैसे कि डिज़ाइन वगैरह का कोर्स है या फैशन स्टडीज़ का कोर्स है तो आपसे वो पोर्टफोलियो वगैरह मांग सकते हैं, ठीक है। बाकी बैचलर के जो स्टूडेंट है उनका Criteria ऐसा हो सकता है कि या तो उनको भी मोटिवेशन लेटर की बेस पे एडमिशन मिल जाए, या तो इंटरव्यू कंडक्ट हो, या तो टेस्ट भी हो सकता है, ठीक है। बैचलर वालों का कुछ केसेस में टेस्ट भी होता है, क्योंकि उनकी जो डिग्री होती है वो चेक कर रहे होते हैं यार कि इस कोर्स के लिए पढ़ने के लिए एलिजिबल भी है या नहीं है, ठीक है। तो admission criteria university to university vary करता है, लेकिन मोस्टली जो है वो आपको मोटिवेशन लेटर या इंटरव्यू की शक्ल में ही आपसे वो जो है आपका एडमिशन वगैरह जो है वो चेक कर रहे होते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं कि इस पूरे प्रोसेस के अंदर कितना टाइम लग सकता है आपका, क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि भाई आप अभी स्टार्ट कर रहे हो तो कब तक आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, कहीं आप अपना टाइम ज़ाया नहीं कर रहे। तो वैसे जैसे कि अगर अभी नवंबर में आप एडमिशन स्टार्ट कर रहे हो, नवंबर दिसंबर या जनवरी में भी कर रहे हो, तो समझ लो कि आज जनवरी में स्टार्ट करते हो तो जनवरी से लेके कम से कम माइंड में ये रखो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर तक का प्रोसेस आपका चल सकता है, यानी कम से कम दस महीने का प्रोसेस चल सकता है। क्योंकि यहाँ पर जो वीज़ा ओपन होते हैं ना, वीज़ा मई के बाद होते हैं, या तो मई के एंड में या तो जून में ओपन होते हैं, ठीक है।
अब VISA PROCESS का Criteria भी समझा देता हूँ, यहाँ पे चेंज है। अक्सर लोग यहाँ पे स्टूडेंट इसी में कंफ्यूज जाते हैं कि VISA PROCESS का Criteria क्या है। तो जो लोग Karachi Consulate से वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं उनका प्रोसेस चेंज है, यानी यहाँ पे आपने आप कोई अपॉइंटमेंट नहीं लेनी होती, जिस दिन वीज़ा ओपन होते हैं उसके बाद आप किसी भी दिन जाके अपनी वीज़ा फाइल सबमिट करवा सकते हो, ठीक है। और Islamabad Embassy का प्रोसेस चेंज है, वहाँ पे आपकी समरी एक दफ़ा फॉरवर्ड हो जाती है, उसके बाद जो है एम्बेसी आपको अपॉइंटमेंट दे के बुलाती है, यानी आपने खुद से नहीं जाना होता, एम्बेसी आपको बुलाएगी कि काइंडली इस दिन आके अपनी वीज़ा फाइल जमा करा दें, ठीक है। तो प्रोसेसेस का फ़र्क है, इसके ऊपर मज़ीद फर्दर वीडियोज़ बनाता रहूँगा क्योंकि ये प्रोसेस चेंज भी हो सकते हैं। तो जैसी कोई अपडेट आती है उसके ऊपर मैं फर्दर वीडियोज़ बनाता रहूँगा। फिलहाल एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको मैंने बता दिया कि भाई इस तरीके का प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। तो जनवरी में या दिसंबर में अभी अगर आप एडमिशन स्टार्ट करते हो तो ये प्रोसेस आपका जो है सितंबर अगले साल यानी 2023 सितंबर अक्टूबर तक जा सकता है, क्योंकि क्लासेस जो स्टार्ट होती हैं वो सितंबर के बाद ही होती हैं, तो सितंबर के मिड में या अक्टूबर में, तो तब तक ही आपका फाइनल डिसीजन आता है। तो ये चीज़ माइंड में रखना कि यार एक साल का पूरा प्रोसेस है, ऐसा ना हो कि आप ये सोच रहे हो जल्दी ख़त्म हो जाएगा या लेट होगा, तो ये पहले से ही अपने माइंड को तैयार रखना है इस चीज़ के लिए। लास्टली एक्सपेंसेस की बात करते हैं कि टोटल एक्सपेंस कितना आ सकता है। अगर आप सेल्फ पे प्रोसेस करते हो, किसी कंसल्टेंट की हेल्प नहीं लेते, तो आपका अगर आप Islamabad Embassy से अप्लाई कर रहे हो तो अप्रॉक्सीमेटली आपका आइल्ट्स के सर्टिफिकेट की भी कॉस्ट अगर लगा दूँ तो 1 लाख से 1.5 लाख के अंदर आपका जो है वो एक्सपेंस आ सकता है, यानी 40-50 हज़ार का तो आइल्ट्स है, उसके अलावा वीज़ा फ़ीस वगैरह आपकी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सब मिला के 1 लाख से 1.5 लाख के दरमियान आ सकता है। अगर Karachi Consulate की बात करें तो Karachi Consulate में भी तकरीबन 1.5 लाख के करीब आ सकता है विद आइल्ट्स, आइल्ट्स मिला के बता रहा हूँ 50 हज़ार रुपये उसके, ठीक है। क्योंकि Karachi Consulate में एक दो सर्टिफिकेट एक्स्ट्रा मांगते हैं, जैसे कि cimea का सर्टिफिकेट मांगते हैं और वो खुद एक सर्टिफिकेट 35,000 का है, तो इसलिए आपका 40-50 थाउजेंड एक्स्ट्रा लगता है कराची वालों का as compare to Islamabad Embassy से जो लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो गाइस ये कंप्लीट डिटेल थी admission in italy से रिलेटेड कि भाई कब से कब तक एडमिशन स्टार्ट हो सकते हैं, एडमिशन की क्या Requirements हैं और क्या Criteria हो सकता है, कितना एक्सपेंस आपका लग सकता है और कितना टाइम लग सकता है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोगों के सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। एक चीज़ और ऐड करता जाऊँ कि जो लोग वीज़ा consultancy लेना चाहते हैं तो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कि अक्सर लोग जो है वो अभी आते नहीं है consultancy लेने के लिए। हमारा जो मेजर टाइम होता है वो दिसंबर तक होता है, दिसंबर तक जो है वो मैं केस ले रहा होता हूँ, उसके बाद फिर मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है केस लेना, क्योंकि फिर बाद में जो है ना वो ये ऐसा होता है कि मेरे पास स्टूडेंट बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, फिर बाद में कोई आता है कि नहीं आपने करना है मेरा केस लाजमी, तो मेरे लिए बर्डन पड़ता है और अगले स्टूडेंट जो है उनके लिए बड़ी परेशानी का सामना होता है, ठीक है। तो उनकी केसेस में या उनको मैं टाइम नहीं दे पा रहा होता हूँ सही से, या रिप्लाई देने में लेट कर रहा होता हूँ, तो ये प्रॉब्लम्स का सामना होता है। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वीज़ा consultancy के अंदर काइंडली मुझे दिसंबर से पहले पहले कांटेक्ट करें। और क्या क्या documents रिक्वायर्ड हैं इस मैंने हाँ, वीडियो के अंदर भी बताया और मुझसे पर्सनली भी पूछ सकते हैं, मैं आपको फर्दर गाइड कर सकता हूँ, ठीक है।
उसके अलावा फर्दर जो है वो मैं consultancy सेशंस वगैरह भी देता हूँ। जो लोग मुझसे सिर्फ सेशन लेना चाहते हैं तो वो मेरा जो प्राइवेट सेशंस होते हैं वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल जैसे आप कहते हैं उस तरीके से बुक कर सकते हैं। उसकी फ़ीस वगैरह जो है वो आ, मैं आपको वहाँ पे गाइड कर दूँगा। उसके अलावा जो लोग वीज़ा consultancy लेना चाहते हैं वो भी मेरे Instagram के ऊपर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये स्क्रीन के ऊपर मैंने अपना Instagram शेयर किया हुआ है, काइंडली इस पर कॉन्टैक्ट करें। बेशक आपने consultancy लेनी हो या ना लेनी हो, मुझे Instagram पे फॉलो ज़रूर करें। तो thank you so much guys, उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। और किसी को भी फर्दर कोई क्यूरी, सवाल, डाउट वगैरह है तो वो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर रख सकते हैं। और फर्दर किसी टॉपिक के ऊपर अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊँ तो वो भी आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं, ताकि मैं उन टॉपिक्स के ऊपर जो है फर्दर आने वाले टाइम में वीडियोज़ बनाता रहूँ। तो मिलते हैं गाइस फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।